हलो दोस्तो नमस्कार मैं विकास शोदरी मैत की ओनलाइन कलास में आप सभी का स्वागत है तो दोस्तो कल अपने एक नया टोपिक शुरू किया था चक्रवर्दी ब्याज तो आज अपन चक्रवर्दी ब्याज के बारे में आगे अधेन करेंगे तो चक्रवर्दी ब्याज की जब अपन बात कर रहे थे तो अपन ने दो वर्ष का चक्रवर्दी ब्याज ग्याद करना सिखा था और शीक भी गए थे तरीका जो मैंने बताया था उससे तो आज अपन तीन साल का ग्याद करके देखेंगे कितनी साल का ब्याद ग्याद करेंगे तीन साल का ब्याद अपन ग्याद करेंगे वो भी कौन सा चक्रवर्दी ब्याद ठीक है तो देखो मैं छोटा सा उधान लेगे एक क्योसन करते है अपन देखो जो अपन तीन साल की बात करें तो जैसे मैंने एक क्योशन ले लिया कि 10 हजार रुपए की कोई दनरासी है आप कह सकते हो मूल दन पी बरापर 10 हजार रुपए है और दर बरापर दे रखा है आपको 10 परतिशत वार्शिक ठीक है वार्शिक नए भी दे तो भी क्या मानना है वार्शिक की मानना है न दस परतिशत और शमय दे रखा है अपने को समय पराबर तीन वार्श ठीक है क्या ग्याद करना है अपने को C.I. ग्याद करना है चकरवर्दी व्यास देखो क्या दिया है परशन में कि 10,000 रुपए की कोई धनरासी है उसको 10% वार्षिक दर्शे 3 वर्ष के लिए उधार दिया जाता है तो चक्रवर्दी ब्याज ग्याद करो दनरासी कितनी है 10,000 रुपए दर कितनी है 10% और अपने को क्या ग्याद करना है तीन वर्ष का C.I.E. ग्याद करना है तो अपना तरीका क्या बताया मैंने कि अपन सुत्तर से नहीं करेंगे क्यूंकि अगर सुत्तर से अपन करने बैठ गए तो टाइम बहुत जादा लगता है आपने को बजाना है your calculation है बहुत ब्यादबिर हमां भी रहती है तो देखो मैने बताया था कि जो भी क्यों सन्वेह दग रखा ए या जो परतिशत कमान दे रखा है उसको लिख लोक तो दस परतिशत दे रखा है लिखलिया उसके बाद में देखो कि जो समय कितना दे रा है अपने को जो भी समय क्योसन में दिया है वो कितना है जो भी है उसको उतनी बार लिख दो तो एक साल दो साल और तीन साल ठीक है एक साल दो साल और तीन साल दो साल को तो अब तीन साल को तीन साल तक लिख दिया तो समय तीन वर्ष है दस परतिसक्त दर है और दस हजार रुपए की क्या है मूल दर है तो हमें ग्याद करना है जब अपन दर ले लिया और सार लिख लिए उसके बाद में क्या करना है कि जो भी मूल दर दे रखा है उस मूल दर पे ब्याज लगता है उस मूर्दन का जो भी परतिसतदर में दे रखाए वो मान की आकरो ज्यात करो तो देखो 10,000 रुपे का 10 परतिसत ठीक है तो 10,000 रुपे का 10 परतिसत उतना आजाएगा 100 into 10 कितना? 1000 रुपे आजाएगा कितने रुपे आएंगे? 1000 रुपे क्योंकि 10,000 रुपय मूल दन ऐ, 10 पर 30 दर ए, एक वर्ष का समय है, तो बताओ, एक वर्ष का सादारन व्याज आ गया ला, चेकरवर्धी ब्याज है, लेकिन अपर चक्रवर्धी ब्याज का सुत्र नहीं लगाएगे, क्योंगि एक वर्ष का चक्र्वरदी ब्याज हो यह बराबर होते है तो समझ में आ गया गया एक वर्ष का यह ब्याज आ गया अपने को चीक है इसको हड़ा देता हूं झांगने ऑभ दूसरी साल का ब्याज करना है शाता को अजार रूप एक चिक कर अपने देखे रखा ना उसको तो 1000 रुपे और बढ़ गए अब यह अजर रुपे बढ़े क्यों है तो इस वर्ष जो एक वर्ष यह जाएगा कीवागत्र डिया लिए मुझे लीन लूतन अमयुद्म शाओần करें जाएगा हाजल लेकिन हमें पता है कि चक्रवरदी ब्याज में इस साल होने के बाद जब दूसरा साल स्टार्ट होता है तो जो भी ब्याज हमें मिलता है अस ब्याज पे और ब्याज लगता है, तो ब्याज कितना है, अजार रुपे, तो इस अजार रुपे पे और क्या लगेगा, अपना ब्याज लगेगा, ठीक है, तो देखो, अजार रुपे तो हो गए, वो ब्याज के, अब अजार में और क्या एड होगा, इस अजार पे जो ब्याज ू राया है 10% तो 10% निकाल दो हैं इसे से निकलेगा है तो दो जिरों से दो जिरों घट hai 10 को 10 से गुना कुतना दिन्ट एगा सो吧 आग्या ना दूसरी साल लॉक्त यह कुष्त हरी ऒर्य जो अजार रुपया है ठोज रबाकों दूसरी साल का दूसरी साल का अतलब एक साल complete होने के बाद में एक साल से दूसरी साल होने में तो एक साल से दूसरी साल होने में के और कितने साल लगती है एक ही तो लगती है तो इस दूसरी साल का ब्याज कितना है 1000 रुपए 10,000 रुपए का आ गया उसके बाद में एक साल में जो 1000 रुपए जो भ्याज लगा है उस भ्याज पर भी क्या लगेगा? व्याज कितना लगेगा? 10% है, तो 10% जैसे ही भ्याज लगेगा तो 1000 का 10% निका लिए कितना जाएगा? 100 रुपए, तो 2 साल का अपने कल भी सीकh लिया था, तो आगया, अब देखो तीसरी सा तो इसकी तो कोई दिक्कत नहीं है सब को समझ में आ जाता है कि वह अजार रुपए इस पे तो लगेगा उसके बाद में बताओ जो यह अजार रुपए है जो यह अजार रुपए यह एक साल है ना यहां पर ठीक है यहां पर यह एक वर्ष कंप्लिट होगी और एक वर्ष यहां पर एक वर्ष यह खत्म हो जाएगी तो इस एक वर्ष में अजार रुपए पर कितना ब्याज आया है सो रुपए आया है ना अब बताओ दस हजार रुपए का ब्याज तो इस वर्ष भी अजार आया है तो इस वर्ष में भी कितना आएगा अजार रुपए आएगा ना उसके बाद में बताओ यह अजार रुपए और बच गे ना और यह सो रुपए बच गे दस अजार का तो अजार निकाल लिया लेकिन अजार का भी तो ब्याज बस गया ना अजार का एक वर्ष का ब्याज कितना होता है सो रुपए तो यह अजार रुपए इस वर्ष में आ जाएंगे ना क्योंकि एक साल पहले तो यह नहीं थे क्यों नहीं थे क्योंकि कोई ब्य तो ग्याद कर लिया जैसे एक साल कॉंपेलिड हुआ तो एक ब्याज आगे अपने पास यह ब्याज अपने मुर्दन मानके ग्याद कर लिया ठीक है अपदिज सुर्च वर्श में जो मुर्दन था उसका ब्यास तो पर चीक है और जो शो उस में जो यह ब्यास और सो रुपए तो इस चक्रवर्धी ब्याज का हमें पता है ब्याज पर ब्याज लगता है तो ब्याज कितना? 100 रुपए तो यह हो गया हो गया ना? और 1000 रुपए यह हो गया कितने हो गये? 1100 हो गये कि नहीं हो गये? ब्याज पर ब्याज लगता है तो यहां पे ब्याज आया, हमने लगा दिया, निकाल लिया, अब ब्याज दो हो गए न, एक तो ये 100 रुपय हो गया, और एक ये 1000 रुपय हो गया, तो कितना ब्याज हो गया, 1100, तो अब इन दोनों को जोड़के, कितना परशेंट निकालना है, वो ही 10 परशेंट निकालना ह बस ये बात ध्जान में रखना है कि जब अपन तीन वर्ष का जब अपन चक्रवर्दी ब्याज ग्यार्द करें तो दो वर्ष तक तो आसानी सी याद रह जाता है कि पहली साल तो अपन मूलधन पे निकाल देते है उसके बाद में मूलधन वाला लिख के जो भी ब्याज आया उसका परशेंट निकाल देते हैं उत्तर अपना सही होता है लेकिन जब अपन तीसरी वर्ष में जाते हैं तो मूल धन का लिख देते हैं फिर जो अजार पे जो ब्याज था उसके लिख देते हैं उसके बाद अपन गलती क्या करते हैं जो ये सो रुपे, जो 1000 रुपे का ब्याज था एक साल का यहां से, उस पे ब्याज अपन निकाल देते हैं, कितना procent, 10 और उतुर अपन दे के आता है, 10 रुपे आँ जो कि अपना क्या होता है, गलत, क्यों कि कुल ब्याज पे लगेगा ना, मूल दन तो अलग है लेकिन ब्याज तो कुल ब्याज भी लगेगा न यहां तो क्यों अजार रुपए था तो अजार रुपए का सो रुपए आया अब बताओ ब्याज अजार तो ये सो रुपए ये मतलब अजार ये और सो रुपए ये कितना हो गया ग्यारा सो हो गया की नहीं ब्याज तो ग्यारा सो रुपए पे लगेगा यहां पे ब्याज ना कि इस सो रुपए पे यह चीज आपको ध्यान में रखना है यह चीज आपको ध्यान में रखना है हमेशा जितना आपके पास ब्याज होता है कुल उस कुल ब्याज को जोड़ते जाओ और आगे परशेंट निकालते जाओ यहां पे एक था अपने पास इसलिए इस एक का निकाल लिया यहां पे दो ब्याज होगे अजार तो यह और शो यह तो इसको कुल को जोड़ो पहले करिन को लिखो फिर जोड के दुबारा से क्या निकालो परशेंट निकालो क्यों क्यूंकि चक्रवर्धी ब्याज कहता है कि ब्याज पर ब्याज लगता है आगे क्या बात समंद में पहले तो मूर्दन का निकाला ठीक है एक वर्ष का मूर्दन होता है एक वर्ष में तो ब्याज होता है नहीं तो आगे 1000 रुपए जब दूसरे वर्ष की आप बात करोगे तो 1000 रुपए उस मूर्दन का ब्याज तो लिख लिया लेकिन 1000 रुपए ब् 10,000 मूल दन का ब्याज, 100 रुपए ब्याज हो गया, 1000 रुपए का ब्याज, माल लेते हैं अपन, फिर यहां पे ब्याज गौन सा आएगा, जो दोनों ब्याज अपने पास है, उनको जोडने के बाद में ही तो ग्याद करेंगे, क्योंकि उन दोनों पे क्या लगेगा, ब्याज लगेगा तो दोनों जो भी दोनों ब्याज होगे, उनको जोड़ो, फिर क्या करो, परशेंट निकाल लो, जो भी उत्तर आएगा, वो क्या हो जाएगा, तीन वर्ष का ब्याज, तो देखो, हपने हल करते हैं, आगे, दो जिरो से दो जिरो, देखो, 1000 तो पहली साल का ब्या प्लस में, 11 को 10 से गुना करो, 110 और आ गया ना, तो 110 जोड़ो इसमें, कितने हो गई, 1210, तो 1000 पहली साल में मिलेगा ब्याज अपने को, दूसरी साल में मिलेगा 1100 रुपे, और तीसरी साल में मिलेगा 1210 रुपे, अगर आपको ये चीज़ ध्यान में नहीं रहना, कि इन द लिखा ठीक है, 100 रुपे लिख लिए, यहां तक लिख लोगे, उसके बाद आप क्या करते हो, 100 रुपे का 10 परशेंट निकालते हो, तो यहां से निकालोगे तो ब्याज आएगा 10, तो 1000 और 100 कितने होगे, 1100 और 10 कितने होगे, 1110, ये ब्याज कितना है तीसरी साल का, 1110, बत देखो इसमें तो पहली साल और दूसरी साल के बीच में अज़ार का अंतर है और फिर दूसरी से तीसरी में केल 10 का अंतर ऐसा possible होता है क्या नहीं होता ना अगर अंतर इतना है तो इस से अंतर जादा ही होगा देखो हुआ भी है इसको हटाओ यहां पे तो अंतर के और कितना है अजार का लेकिन यहां पे कितना हुआ है कितने का हुआ है 110 का गया और यहां पे कितना हुआ था सो का अजार का नहीं भी सो का यहां पे तो सो रुपय का अंतर है और यहां पे कितने का हुआ है 110 का और अगर आप ऐसे लेते हो ग्यारा सो दस से खंच नहीं कि अंतर सॉक कितने मिलेंगे गाएंगों कि यहांप यह कि अंतर कितना है इसे होताइगा चकरवर्दी ड्याज में हमेसा चकरवर्दी ब्याज पर शाल बढ़ता है क्यों बढ़ता है क्योंकि ब्याज पर ब्याज लगता है तो यह बात आपको ध्यान में नहीं रहे कि इन दोनों को जोड़ना है तो जब आप ब्याज ग्यात कर लो तो हमेसा ध्यान रखना है कि चक्रवर्दी ब्याज पर एक साल बढ़ता है वो भी इस आंकड़े से ज़्या अंतर इनका बढ़ता जाएगा आगई बात द्यान में तो इन दोनों को जोड़ के परशेंट ग्याद कर लो और आपका तीन वर्ष का क्या जाएगा ग्याद जाएगा तो देखो अब मैं जोड़ देता हूं इनको दूसरी साल का कितना है ग्यारा सो तो आजार प्लस में by्यारा सो प्लस में बारा सो दस जोड़ो जीरो एक दो और एक तीन एक दो और तीन कितना गया? 3310 रुपे क्या आगया? ब्याजा आगया कितना रुपे ब्याजा है? 3300 रुपे तो समझने लाएग बस इतना है थी दो साल का तो हम सीख केते सिंपल सा था पहली साल तो क्यों मुल्धन पे निकालो उसके बाद में दूसरी साल मुल्धन वारा लिखके जो भी ब्याज प्याया उसका निकालो दोनों को जोड़ दो उत्तरा जाता लेकिन तीसरी साल याद रखना है मुल्धन का लिखो फिर जो करने के बाद में उसका परर्शेंट निकालो फिर जोड़ दो समझ में आगा होगा ठीक है ऐगे वाला क्यूशन देखो अगर सम्झ में कोई क्यूशन नहीं आए तो वीडियो को एक बार रोकके डुबारा से देखा करो उस परशन को समझ में आ जाएगा एक बार नहीं आएगा हो सकता है लेकिन दूसरी बार पक्कासमज में आ जाएगा तो देखो क्योस्तर अपन चेर्ज करते हैं मूल दन अपन ले लेते हैं 20,000 रुपे कितना ले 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 लेужा है ब्याजगाद करो कोई भी ब्याजगाद करो आप हमेसा ऐसे कि आंकड़े सैट होते किसमें जो भी देगा न आपको एक्जाम में उसमें आप पॉइंटों में उत्तराने की सबावना बहुत कम होती है क्यों कि पता होता है कि एक्जाम में time बहुत कम होता है exam में time बहुत कम होता है तो by the way को एक point में उतर आता है लग बग जब आप उतर करते हो तो लग बग पूरा पूरा उतर आता है आपने देखा भी होगा exam में ज़ादा से ज़ादा एक मिट जाता है तो परशन क्या अपना तो तीन वर्ष का क्या गयात करना है आपने को को देखो कितनी दे रहे हैं 20% तो देख लिए ठीक है उसके बाद में क्या करना आ है समय को चेख करो कितना है तीन वर्ष तो निखुऽा एक wanna को निख जितने भी वर्ष देऊ क्या लिख लो sequence में लिख दो लिख लिया उसके बाद में मूलदन को देखो जो भी मूल दर्मे रासी देर किया है उसका परतिसत मान ग्याद कर लो जो दर्मे देर खा है ठीक है तो देखो 20,000 रुपए की दंदरासी का एक वर्ष का ब्याज इतना ही तो होगा देखो एक लिखना ज़रूरी है क्या साधान ब्याज का इस उत्तर है यह आप पर यह इस उत्तर होगा और आप परतिसत लगा होगे तब भी यह होगा क्योंकि हमेशा यह ध्यान में रखना इस विदी से ब्याज हमेशा अपन कितने साल का निकालते हैं एक साल का चाहिए इस पहली साल में भी एक साल का दूसरी साल में साल तो दूसरी का निकाल रहे हैं ठी ठीक है लेकिन ब्याज केवल एक ही वर्ष का देखो एक वर्ष तो यहां कंप्लीट होगा ना कोई भी अपन वर्ष तो उदार दिये आज तो आज से एक वर्ष बाद ही तो एक वर्ष कंप्लीट होगी ना तब ही तो यहां पर ब्याज लेगा फिर एक वर्ष के बाद में जो यह समय जो होगा एक वर्ष और हो जाएगा ना तब जाके एक साल तो यहां होई थी फिर तभी तो दो वर्ष होगे ना तो यहां तक एक वर्ष कंप्लीट होता है यहां दूसरी साल कंप्लीट होती है लेकिन यहां से यहां तक कियों कितनी वर्ष होती है एक वर्ष तो इतना तो ब्याज यहां पर अपन ने ग्याद कर लिया यहां तक तो तो बताओ यहां से यहां तक के ओल ब्याज यही तो ग्याद करेंगे तो समय कितना होता इसमें के ओल एक वर्ष का पिर ऐसे ही देखो दूसरी साल यहां कंप्लीट हो गई और यहां से यहां जाने में कितने समय हो जाएगा एक वर्ष का तो दो वर्ष का ब्याज तो अपन ही पर ग्याद कर लेंगे दूसरी साल का तो बचे का कितना के वल दूसरी साल से तीसरी साल मतलब इस एक वर्ष का तो इस विद्धी में हमेसा घ्याज अपन के और एक साल का निकालते खिंश से उस एक साल को मांते हैं कि वह पहली साल है और अपन क्या घ्याद करते अ'm यह चीज अगर आपको समझ में आ गई तो पुरा क्यूसर आप क्या कर लेते हो तो देखो इसको हटा देता हूं दूसरी साल है और पहली साल तो पहली साल का ब्याज ग्याद करना है 20,000 रुपए का 20 परतिशत की दर से एक वर्ष का ब्याज कितना आएगा 100-20, 20 को 200 से गुना करो, कितना आएगा 20-40, 20-40 और 2-0 चार हजार रुपया आगया ना, इस 20,000 रुपया की जो धनरासी है ना, उसका एक वश का ब्याज किकना है, चार हजार रुपया है, ठीक है, क्योंकि पहली साल तो किवल किस पे ब्याज लगेगा, चाएवो चकरवर्दी हो, चाएवो साधान हो, किवल मूल्दन पे, ठीक है, जैसे ही ये साल कंप्लीट होगी, यहाँ इस तरफ चलेंगे, तो मूल्दन तो है उदार में, साथ में क्या हो जाएगा ये, ब्याज भी उदार में, क्योंकि चकरवर्दी ब्याज अपन पढ़ रहे है, तो बिस हजार और चार जाजर दोनों हो जाएँगे न, तो इन दोनों का व्याज गयाद करना पड़ेगा न, हमें पता है, बिस जार का तो एक साल का ब्याज कितना है? two hundred तो इस बीस जार रुपए का तो ब्याज रिख दिया चार हजार अब इस चार हजार रुपए का एक साल का ब्याज और ची ये ना इस चार हजार का एक साल का ब्याज तो चार हजार रुपए की दंडरासी का 20 पर 30 की दर से एक वर्ष का ब्याज तो ये एक हटा भी दो या रख भी लो तो 2-0 से 2-0 40 को 20 से बुना करो कितना जाएगा 800 और 4,000 ये तो पहली साल में तो 4,000 रुप्य ब्याज और दूसरी साल में कितना 4,000 और 800 कितने होगे 8,800 रुप्य ब्याज क्यूंग? क्यूंकि 4,000 रुप्य बिस हजार रुपए का एक साल का ब्याज हो गया लेकिन चार हजार रुपए जो ये ब्याज है ये और बढ़ जाता है इसकी वजह से इस पे क्या लगता है ब्याज और इस चार हजार रुपए का एक साल का ब्याज कितना होता है आठ सो रुपए तो दोनों ब्याज कितने 20% ठीक है मूर्दन देखो जब मैं मूरदन बिस हजार लूँ तो कितना व्याज आएगा एक동ट का? 4,000 रुपा ना, तो ये लो रहते है 4,000 उसके बाद में जब मैं मूरदन 4,000 रुपाय रुक हूँ 20,000 रुपपय रखा व्याज एकवर्ष का कितना आया चार अजार फिर मैं चार जार रुपए रखूं कितने रखूं चार अजार रुपए तो मेरे पास ब्यास कितना आता एकवर्ष का आठ सो रुपए आता है न तो यह लो मैंने आठ सो रुपए लिख दिये इसका एक वर्ष का हो गया यही तो एक वर्ष इस एक वर्ष में बिस जार का तो ब्याज हो गया चार जार और इस एक वर्ष में इस चार जार का ब्याज कितना हो गया अब मेरे को चाहिए कि चक्रवर्धी ब्याज में जो भी ब्याज होगा उस पे क्या लगेगा ब्याज तो टोटल ब्याज कितना है दूसरे वर्ष में 4800 रुपए तो इस 4800 रुपए पे क्या लगेगा अब ब्याज और लगेगा ना क्योंकि चक्रवर्दी ब्याज में ब्याज पे ब्याज लगता है तो इस 4800 रुपए पे और ग्यात करो ब्याज मुल्दन कितना हो गया 4800 रुपए दर कितनी है 20% तो ये लोग भाग 200 का 20 से क्या हो गई 20 कट गई ठीक है 4000 और 800 कितने हो गई 4800 पलस में 48 को 20 से बुणा करेंगे कितना हैगा 960 रुपए कितना हैगा 960 48 दूड़ी चान में और एक 0 तो इस 20,000 का एक साल का जिए अपन बात करें तो ब्याज होता है 4000 रुपए और जब इस 20,000 की 2 साल की अपन बात करें तो 4000 रुपए तो इसके खुद के और 800 रुपए ब्याज और किसका बढ़ जाता है इस 4000 रुपए ब्याज का ब्याज आ जाता है ठीक है फिर जब अपन तीसरी साल की बात करें तो 4000 रुपए तो 20,000 का हो गया 800 रुपए इस 4000 के हो गय और ब्याज कितना हो गये अपना 1800 रुपए देको सिधी सी बात है याद यह रखना है कि जो भी पिछे वाली साल में ब्याज हो ना उस पे ब्याज और निकाल दो यहाँ पे 4000 है यहाँ पे 2800 है तो यहां 3800 का निकाल लिया इससे आगे बढ़ेगा तो इन दोनों को जोड़ो कितना जो भी आएगा ना उससे आगे और व्याज ग्याद करो सिखेंगे चार साल का तो तीन वर्ष का व्याज ग्याद करते इसमें याद रखना है कि जो भी दूसरी साल में व्याज है उसको जोड़ो जोड़ने के बाद में क्या करना है आपको व्याज ग्याद करना है तो कुल ब्याज कितना हो गया 4800 प्लस 960 अब जोड़ो इसको देखो यहाँ पर कितना हो गया 4800 और 960 0 6 9, 8, 17 1, 4 और 1, 5 5760 हो गया तो अब जोड़ो 4000 रुपए पहली साल के 4800 रुपए दूसरी साल के और 5760 रुपए तीसरी साल के ठीक है 0, 6, 8 और 57 हाँ सिर 1, 5, 4, 9 9, 5, 14 तो ब्याज कितना आ गया 14,560 रुपए ब्याज हो जाएगा तीन साल का देखो यहाँ तो 800 रुपए ज़ादा है ना दूसरी साल के यहाँ पर कितने ज़ादा है 4800 से 3760 होने में कितने हो जाते है 960 रुपए ज़ादा है ना देखो बढ़ रहा है ना सिर्केस मैंने बताया है हमेशा चकरवर्दी ब्याज में क्या होती है वर्दी होती है पहली साल से दूसरे साल का ज़ादा होगा दूसरी साल से तीसरे साल का तीसरी साल से चोथी साल का व्याज गया होगा, आप मेंसा ज़्यादा होगा, तो समझ में आ गया होगा, तीसरी साल के व्याज गयाद करने में इतना ध्यान रखना है कि जो भी दूसरी साल में व्याज, खुल ब्याज है, उसका प्रतिसत मान गयाद करना है, उसको क्या मानना है, नूर्ड थीक है, तो समझ में आ गया 3 साल का व्याज गयाद करना अब अपन गयाद करना सीखेंगे, 4 वर्ष का व्याज कैसे गयाद करें, ठीक है, 4 वर्ष से आपको जादा पुछेगा नहीं और पूछता भी है, तो यही विद्धी है इस वीधी को यह आगे क्या करते जाओ आप फोरवर्ड करते जाओ कैल्कुलेशन हार नहीं होती है क्योंकि देखो यह गुणा बाग करने में कोई दिक्कत ही नहीं है दो जीरो से दो जीरो कट गए चारजर फिक्स आए और अगर आप सुत्तरशे करते हो तो देखो तीन साल का ऐसे होता बीस हजार मूल दर्ण इंटू वन प्लस का दर्ण तो एक सो बीस बटा सो इंटू एक सो बीस बटा सो इंटू एक सो बीस बटा सो माइनस में बीस हजार तो यह कैल्कुलेशन एक साथ पूने से क्या हो जाती बड़ी हो जाती ठीक है इस विद्धी में टाइंड नहीं लगता क्यों हो प्योंकि जब ये एक बार माइंड में बेट से आएगी तो अपने आप माइंड में भी कर शकते हैं ठीक है तो समझ में आ गया होगा अब अपन देखेंगे चार वर्ष का चक बड़ा सबाव समंझ लेएंगे इस विद्धी को तो बिलकुल आसान सी विदिया ऑ कई तो डिया और ब्याष किसका अजेक अपन्याद कर आज कि देखो तो समय चार वर्ष ठीक है दिया है कि वालर्ष करेंद झालए चक्रवर्दी ब्याज ग्याद करो 20,000 रुपय की दंदरासी का 20 परतिसत की दर्शे चार वर्ष का चक्रवर्दी ब्याज ग्याद करो ठीक है तो ब्याज अपने को ग्याद करना है तो हमें सबसे पहले क्या करना है धर को देखो कितनी है तो 20% ठीक है फिर क्या करना है समय को देखना है कितना है जितनी भी वर्ष है उतनी बार लिख दो तो देखो एक साल दो साल और तीन साल और चार साल इतनी है ना तो रख दिया मैंने साल लिख ली उसके बाद में क्या करना है जो भी मूलदन दे रखा है उसका पर्ती सत मान गयाद केरो जो धर में दे रखा है तो भूल दन 20,000 रुपए है, 20,000 रुपए का क्या ग्याद करो, एक वर्ष का ब्याद, तो यही आएगा ना, तो कितना आजाएगा, 4,000 रुपए, एक वर्ष का 20,000 रुपए का चक्रवर्दी ब्याद कितना, 4,000 रुपए, 20,000 रुपए का 20% की दर्शे 7,000 ब्याद कितना, 4 थीक है चक्रवर्दी ब्याज़ गयात करें लेकिन सुत्र हमेशा किसका काम में ले रहे हैं साधान का कितने भी आप पर्षन कर लेना सब में अपन लगबद साधान ब्याज़ का सुपर काम में लेगे एक आद क्योशन को अपन छोड़ दिए ठीक है तो देखो आगे एक साल क अब दूसरी साल का आप्याज़ गवाद करना है समझा वीजिया मैंने से इसे क्यूसन को तीर वर्ष संभगे अगया था है तो दो वर्ष का गयात करना है तो 20,000 रुपै को यह अवदी कितनी हो जाएगी एक वर्ष और हो जाएगी न तो इस एक वर्ष में कितना कुल ब्याज उस पर और क्या करना है उसको क्या मानना है मूलधन मानना है और ब्याज गयात कर रहा है मैंने बता है ना चक्रवर्दी ब्याज में ब्याज पर ब्याज लगता है तो जो भी पिछे वाली साल में ब्याज है उसको मूलदन मानके क्या कर लो ब्याज ग्याते कर लो तो 4000 रुपए पे क्या मूलदन हो गया 20% की दर से एक वर्ष का ब्याज तो 2000 से 2000 कट गए तो 4000 पलस में 24 को 20 से गुणा करें कितना जाएगा 800 रुपए तो टोटल ब्याज कितना 4800 रुपए पहली साल 4000 ब्याज है दूसरी साल 4800 रुपए है ठीक है फिर तीसरी साल की बात करो 4000 रुपए तो ब्याज कौन सा हो जाएगा 20,000 रुपए का फिर 4000 रुपए कौन सा 4000 रुपए का ब्याज कितना जाएगा 800 रुपए यह तो ब्याज पर ब्याज लगता है और जो भी पिछे वाले वर्ष में ब्याज है पुल ब्याज उस पर क्या निकालो ब्याज निकालो तो 4800 रुपए का क्या करो वे 20 पर 35 की दर से एक वर्ष का व्याज 20 से 20 4000 पलस में अच्छा ये नहीं कटने चीए थे वही क्योंकि ये तो पलस में आ तो देखो जहांपे क्या क्या बने 800 रुपए करो ना 8800 रुपए ठीक है क्योंकि ये तो ब्याज लिखना है 4800 रुपए ये इसके ब्याज हो गए और कुल ब्याज कितना 800 तो 2 0 से 2 0 कट गया 48 को 20 से गुणा करो गए कितना हैगा 960 अब जोड़ दो कितने हो जाएंगे ये 800 पलस में 900 तो 4800 पलस में 960 कितने हो जाएंगे पहली साल का ब्याज 4,000 रुपए दूसरी साल का 4800 रुपए और तीसरी साल का कितना 960 रुपए ठीक है अब ग्याज करना है 4. साल का ब्याज तो देखो 3 साल का तो समझ लिया था ना पन्य 4. साल में ग्याज करना है तो बस बहु सेंज भी दिये इस अड़ाड़ी सो रुपए का ब्याज कितना है नो सो साथ रुपए ठीक है पलस इस सब्तान सो साथ रुपए का आप क्या करना है अमें ग्याद करना है हमेशा ज्यान में रखो जो भी पिछे वाली वर्ष में कुल ब्याज है उस पे और ब्याज ग्याद करना होता है ऐसे ही आपे विद्री लेते जाओ तो यहां पर 4000 था तो 4000 पर याद किया फिर यहां पर 4880 पर यहां से 376 वा तो यहां पर 4760 का 308 ग्याद करो यह ग्याद कर लो एक वर्ष का 20% की दर्शे ठीक है ऐसे यह पांच साल आपको देता है तो क्या जोब जोडने के बाद में जो भी ब्याज आए उस पे और 20% की दरसे एक बर्षका ग्याद कर लो ऐसे ही आप कितने भी साल का दे जाए जो भी पिछे वाले साल में कुल ब्याज आता है उस पे आगे ब्याज निकालते जाओ और वो जोडते जोड़ते जाओ और sequence type 4000 आये तो 4000 जोड़ दिया फिर 800 और आये तो 800 और जोड़ दिये फिर 960 होर आये तो 960 और जोड़ दिये जो भी कुल वियाज होता है उस वियाज भे वियाज ग्याद करूँ सिंपल सी भी दिये साधान वियाज कहीं шूतर है तो ग्याद करूँ एक जिरो से एक जिरो और एक जिरो से एक जिरो तो चार अजार प्लस में 800 प्लस में 960 प्लस में 500 चिंतर को दो से गुणा करेंगे कितने आएंगे 6 दूनी 12 आसिल 1 कितने आजाएंगे ग्यारा सो बावन तो 4000 पहली साल के प्लस में 800 रुपए दूसरी साल के प्लस में 5760 रुपए तीसरी साल के प्लस में 4000 और 888 और 960 कितने होगे 5760 प्लस में क्या करना है ग्यारा सो बावन जोड़ना है तो जोड़ो दो पांच और छे ग्यारा असिल 1 एक एक दो दो और शाथ नो पांच और एक छे कितने होगे उन्हें तर्षो बारा रुपए होगे कितने उन्हें तर्षो बारा तो यह क्या करो इसमें उन्हें तर्षो बारा रुपए जोड़ो देखो जोड़ा ही तो है दो पांच और छे ग्यारा असिल 1 एक एक दो दो और शाथ नो पांच और एक छे तो अब यह चारों वर्षों का ब्याज आ गया ना पहली साल इतना अब आज जै दूसरी बर्ष इतना है तीसरी साल इतना है और चोती साल जोड़ो सबको तो देखो दो जीरो दो दो आगया ना एक और छैसाथ सात और जीरो साथ और सात और जीरो साथ 9 और 6 6 6 और 8 24 24 और 0 24 का 4 हासिल 2 6 और 2 8 8 और 5 13 13 और 4 17 17 और 4 21 तो ब्याज कितना हो गया 21,400 रुपे मूर्दन कितना था 20,000 और ब्याज कितना हो गया 21,400 रुपे आ सकता है क्योंकि ब्याज अजर अपनने क्या लिये ज्यादा लिये कम लेंगे तो कम आ जाएगा और आप ज्यादा लोगे तो ज्यादा लिया जाएगा क्योंकि आपन भी तो करते ना कोई 2 रुपे सेंगड़े पर देता है कोई 1 रुपे भी देता है और कोई 5 रुपे भी देता है तो उसे हिसाब से मैंने ग्याद किया है, सिर्फ ग्याद किया रखना है, पहली साल पे तो क्यों मूलदन पे ब्याद ग्याद करो, दूसरी वर्ष में मूलदन का तो करना ही है, साथ में जो भी पहली वर्ष का ब्याद है, उसका एक ब्याद ग्याद करो, फिर दूसरी साल में क्या करना है मूलधन का तो करना ही है फिर उसके बाद में जो पहली साल का ब्याज था उसका ब्याज जोड़ो फिर जो भी दूसरी साल में कुल ब्याज होता है उस पे ब्याज गयात कर लो छोती साल की बात करोगे तो पहली साल का ब्याज फिर दूसरी साल में जो भी पहली सा साल में कुल ब्याज हुआ उसका ब्याज और फिर तीसरी साल के कुल ब्याज का क्या करो एक वर्ष का ब्याज और क्या जाएगा अपना उत्तरा जाएगा कितनी भी साल आपको दे इस विदी से क्या हो जाएगा आपका परसन हल हो जाएगा कैलकुलेशन बड़ी करने की जूर जाते जाओं ठीक है और हमेसा द्हान में रखना है कि चक्रवर्दी ब्याज हमेशा पिछली साल से क्या होगा आगे वाले साल में ज्यादा होगा ठीक है तो अब आपन थूड़ा टाइप चेंज करते हैं व्याज गयात करना सीखें होगे कितने भी साल का दे आप ग्यात कर लोगे ठीक है? तो देखो क्यूसिन का अपन तोड़ा format change कर लेते हैं एक देखो ब्याजदर जो होती है ब्याजदर उसको अपने को समझना है कि वो किस इसाब से दीवी मिलती है अपने को देखो ब्याजदर कही परकारशे होती है नाम भी सुनाओगा आपने कि अर्दवार्षिक वार्षिक, त्रेमासिक और मासिक ये अलग-लग ब्याजदर होती है अलग-लग ब्याजदर इनकी विसेशताएं पढ़ेंगे अपन इस पे आदारित अपन अब क्योसन करेंगे ठीक है सबसे पहले अपन वार्षिक का तो अपन अब ग्याद कर रहे है वार्षिक का मतलब क्या है कि अपन ब्याज है वो एक साल से लेते हैं जैसे ही एक वर्ष कंप्लेट होगा हम ब्याज लेंगे पिर जैसे ही दूसरा साल कंप्लेट होगा फिर ब्याज लेंगे और अर्दवार्षिक का मतलब है आदी साल छे मिने कंप्लेट होते ही अपन क्या लेंगे ब्याज लेंगे फिर छे मिने कंप्लेट होते ही क्या लेंगे ब्याज साल में कितनी बार ले लिया दो बार और अगर आप त्रेमासिक ब्याज की दर करते हो तो अपन परतेग तीन मीने से क्या लेंगे ब्याज फिर तीन मीने होंगे ब्याज फिर तीन मीने ब्याज तो साल में तीन मीने के हिसाब से लेंगे कितनी बार ब्याज लेंगे? चार बार यह समझना है इस पे आदारित क्योसन कैसे होते हैं? किस परकाल से अपने को करना है? ठीक है? तो देखो मैं एक क्योसन लेता हूँ क्योसन मैंने लिखाया है कोई भी अर्दवार्शिक पर आदारित करेंगे अपन कितने पर अर्दवार्शिक मतलब 6 माई जो भी ब्याज होगी ना 6 माई ब्याज 6 महीने के इसाब से अगर अपने से को ब्याज लेता है उस पर आदारित अपन क्यों सन करते हैं तो बीस हजार रुपए की धनरासी है बीस हजार रुपए की धनरासी का बीस परतिसत की दर्शे एक वर्ष का ब्याज ग्याद करो यदि ब्याज की गणना अर्द वार्षिक रूप से की जाए कि बीस हजार रुपए की कोई धनरासी है उसको बीस परतिसत की धर्शे उधार दिया जाता है एक वर्ष के लिए तो हमें ब्याज बताना एं तो क्या करना है ब्याज देखो यहां पे लिख लेना एक वर्ष का चक्रवर्दी ब्याज जात करो यदि ब्याज की गणना अर्द वार्षिक रूप से हमने किसी को 20,000 रुपे उधार दिये 20 पर 30 की दर्शे और हमने उसका वोला है कि ब्याज परते एक 6 मीने में लेंगे कितने मीने में परते एक 6 मीने में मतलब एक साल में अपन दो बार ब्याज लेंगे उसे तो हमें बताना है कि उससे एक वर्ष में कुल कितना ब्याज लेंगे, वो भी कौन सा चक्रवर्दी, आगया बात समन में, एक वर्ष में ब्याज की गणना अगर अर्दवार्शिक देता है, अर्दवार्शिक, या 6 माई, तो ब्याज एक वर्ष में दो बार लेते हैं, दो बार कैसे हैं, जैसे 6 मेने कंप्लेट होंगे, एक बार ब्याज लेंगे, फिर 6 मेने और होंगे, तो एक बार और लेंगे, तो हमेशा ध्यान में रखना है, जब भी ब्याज अर्दवार्शिक रूप से हो, जब भी ब्याज 6 माई के इसाब से हो, तो ब्याज एक वर्ष में दो बार लेते हैं, तो उसका ब्याज कैसे ग्यात करें देखो, जब भी आपको अर्दवार्शिक और 6 माई दे, अर्दवार्शिक और 6 माई नाम मिले, तो क्या करना है, दर को तो कर दो आदा, दर को आदा क्यों? क्योंकि जो भी आपको उपर दर दे अखी है तो ये क्या दियो भी मिलती है लगबग? वार्षिक दियो भी मिलती है क्यों? क्योंकि वार्षिक दर का मतलब है एक साल की और हमेजी ये कितने महिने की? छे महिने की तो एक साल की 20 तो 6 मिने के कितनी 10, किस से आईए ये, दो का भाग देने से ही तो आएगी, तो वार्षिक जो अदर है, उसको अगर अर्दवार्षिक अपने को बनाना है, तो क्या करना है हमेसां, दो का भाग देना है अधर में, ठीक है, और समय जो होता है समय उसको क्या करो 2 से गुणा क्यों करना है 2 से गुणा देखो एक वर्ष का समय अर्दवार्शिक रूप से अपन ब्याज ले रहे तो एक वर्ष में कितनी बार लेंगे 6 महीने और 6 महीने 2 बार लेंगे तो बताओ उस आदमी के लिए जो भी वर्ष दे रहा वो तो एक वर्ष में 2 वर्ष दो बार दे रहा उसके लिए तो वो 6 महीने किया होगे एक वर्ष के बराबर है तो जितनी बार अपन ब्याज लेते हैं उतनी क्या बना लेते हैं यहां पर वर्ष तो यहां पे दो वर्ष होती तो कितनी बार ब्याज लेता एक में दो तो दो वर्ष में चार बार ले लेता तो हमेशा जब भी ब्याज की दर वार्षिक दे रखी है उसको अर्दवार्षिक बनाना है उसको छे माई बनाना है तो हमेशा दर को तो दो का भाग दे दो और शमय को क्या करो दो से गुणा कर दो हमेशा जो भी आपको दर दे रखी है वार्षिक उसको अर्दवार्षिक बनाना है तो दर को तो दो का भाग देना है और शमय को दो से गुणा करना है ठीक है, तो देखो कैसे करेंगे क्युस्तन में देरका है कि मूलदन जो है 20,000 रुपए ठीक है, दर देरकी है 20 पर 30 देखो जब भी आपको कोई नाम नहीं मिलेना दर के साथ में तब तक उसको क्याब मानना है में सा वार्षिक मानना है जुरूरी नहीं है इसके साथ में वार्षिक नाम होकी दर्षिक का 20 पर 30 वार्षिक दर्षिक जब भी आपको वार्षिक नाम नहीं मिले या कोई भी नाम नहीं मिले, तब तक उस दर को क्या मानना है, वार्षिक ही मानना है कुछ भी नहीं मानना लग अगर दर के आगे वार्षिक अर्दवार्षिक त्रेमासिक नहीं दे रखा है तो भी उसको क्या मानना है में सा वार्षिक तो ये तो है वार्षिक अपने को ब्याज कितना निकालना है अर्दवार्षिक रूप से तो कितना जेगा? 10,ires ठीक है, समय कितना दे रखा है? समय दे रखा है? एक वर्ष ठीक है? तो बताओ एक वर्ष में तो ये वार्षिक दर अती तब व्याज लेता ना हो लेकिन बोल रहा है अरदवार्षिक तो एक वर्ष में कितनी बार? दो बाग तो जब भी आपको समय कितनी भी वर्ष दे रखाओ उसको अर्दवार्शिक बनाना है तो क्या करो समय को दो से गुणा कर दो तो कितना हो जाएगा दो वर्ष हमेशा याद रखना है जब भी आपको वार्षिक से अद्वार्षिक में क्योसन बनाना है तो दर को तो दो का भाग दो और समय को दो से क्या कर दो गुणा कर दो जो भी उत्तराए निकाल दो सही होगा तो मैंने कर दिया अब दर कितनी होगी अपनी 10% बीस हजार मूल दन है समय कितना है दो वर्ष ठीक है परसन करना है अपने को घ्याज ग्याद करना है सियाई बराबर परसन वाचक चिल तो दर कितनी दे रखिये है 10% समय कितना है दो वर्ष तो एक और दो क्या करना है मूल दन का परतिसत मान ग्याद करना है तो देखो 20,000 इंटू में 10 एक वर्ष का ब्याद चीह है न तो 2,0 से 2,0 कितने आ जाएंगे 200 को 10 से गुना करेंगे 2,000 तो 20,000 का 10 परतिसत की दर से ब्याद कितना हो गया 2,000 तो जब 6 महिने कंप्लीट होंगे न उसको 6 महिने कंप्लीट होंगे तो 20,000 रुपए तो थे उसके 2,000 रुपए क्या बन जाएंगे ब्याद की और बन जाएंगे 6 महिने कंप्लीट होते ही 2,000 ब्याद के ये वर्ष अब क्या होगी अर्दवार्षिक है मतलब इसमें को 2 शे गुंड़ा करते ही एक साल है फू च्हाह महिने के बन जाती है तो एक साल 6 महिने के नहींद पूरी देर के NBA 12 म्हनें इसमें तो 6 6 महिने के कितनी साल बन गई दो तो इस थै महीने का ब्याज कितना आगया दो इॉजार आगह वाले छह महीने का यह दूसरी साल का तो जो मूरदन है उस सो ब्याज लगेगा ये कितना थो कि पहले है घुश्व कि दो जा зап로 हुआ तो 2000 पे क्या करो दस परतिशत की दर्शे एक वर्ष का ब्याज, तो 20-20 कितना आगया? 200, 2000 ये, तो कुल ब्याज कितना? 2000 तो पहली साल का और दूसरी साल का कितना? 2200, कुल कितना ब्याज होजाएगा? तो बताओ आपको जब भी कोई ब्याज अर्दवार्शिक रूप से आपको पुछे वार्शिक रूप से दर दे के तो क्या करोगे दर को तो दो का भाग समय को दो से गुणा आगई क्या बात समझ में बाकी अपनी वही वीदी है उस वीदी से क्या करो क्योसर हल कर शकते हैं आगई क्योसर और करते हैं समझ में आगया ना देखो देखो थोड़ा सा समझने की जूरत है बस एक दो चीज जो याद रखने लाइक बाते हैं वो याद करो उसके बाद में पूरा क्योसर हलो जाता है क्योसर दिया है कि बीस हजार रुपए या दनरासी और भी मान सकते हो दस हजार रुपए कि दनरासी का दनरासी का चारिस परतिसत की दर्शे चारिस परतिसत की वार्शिक दर्शे नाम दे ना दे कोई जुरूरी निया वार्शिक ठीक है ना वार्शिक दर्शे एक सई एक बटा दो वर्ष का एक सई एक बटा दो वर्ष का व्याज दो वर्ष का चकरवर्दी व्याज ग्याते करो C.I.E. का मतलब क्या है compound interest चक्रवर्धी ब्याज यदि ब्याज की गढ़ना अर्दवार्शिक रूप से की जाए अर्दवार्शिक रूप से की जाए देखो अपने पास 10,000 रुपय किसी को डेड़ वर्ष के रिए उधार देते है 14% की धर्षे दिये हमें चक्रवर्धी ब्याज गयाद करना है यदि हम उससे ब्याज कितने महीने से लें 6 महीने से अर्दवार्शिक का मतलब क्या है परतीत 6 महीने से अपने एक बार क्या करते हैं इसाब करते हैं और ब्याज लेते हैं तो चक्रवर्धी ब्याज का हमें पता है कि ब्याज पर ब्याज लगता है, तो जैसे 6 मेने कम्प्रीट होंगे, तो उन 6 मेने का जो ब्याज है, वो आगे उस पर भी ब्याज मिलना स्टार्ट हो जाता है, तो देखो, मूर्दन तो कितना है, 10,000, दर कितनी देर की अपने को, 40,30 दे रखा है, वो भी क्या है, वार्षिक, तो दर को वार्षिक से अर्दवार्षिक बनाने के लिए क्या कर दें, अर्दवार्षिक बनाने के लिए 2 का क्या देते हैं, भाग, तो 40 बटा 2 कितना हो जाएगा, 20,30, ठीक है, समय कितना देर खा है, एक सही एक बटा दो वर्ष ठीक है ये तो समय एक्ट्वल समय लेकिन इसको 6-6 महीने में डिवाड़ करना है अर्दवार्शिक मतलब परतेक 6 महीने से ब्याज लेता है तो डेड़ महीने में 6-6 महीने के हिसाब से कितना लेगा ब्याज या और कोई समय दे दो कितना भी आप मन करें उतना दे दो ठीक है तो मैं जैसे ही गुणा करता हूँ इसको 2 से कर दो क्योंकि अर्दवार्शिक से अब वार्शिक से क्या बनाना है अपने को वार्शिक तो मैं क्या करूँगा 2 से गुणा डेड़ साल है अपने पास एक से एक बटा दो का मतलब क्या है डेड़ साल ही तो एक साल और छे महीने तो जब डबल अपन करेंगे तो एक साल का डबल करेंगे तो दो साल और छे महीने का जब अपन डबल करेंगे तो कितनी साल हो जाएगी तीन साल तो डेड़ वर्ष को जब 2 से गुणा करेंगे तो अपने पास कितना समय आजाएगा तीन वर्ष का समय आजाएगा क्योंकि समय को भी क्या बनाना है अब है 6 माई तो ये तीन वर्ष तो है लेकिन कुल इस तीन वर्ष में वर्ष कितनी है 1 सही 1 बटा 2 थीक है यह तो व्याज लेते हैं कितनी बार लेते हैं Gummi Bala रेते हैं उसकी संख्या आप पील्स लेकिन हपनके क्या कर लेते हैं आई क्या कर लेते हैं वार्षिया रहता हुआ देहां तो देखो समय तीन वर्ष दर 20% मूल दन 10,000 क्यों सन हल करना है दर को देखो 20% दे रहा है समय तीन साल दे रहा है तो एक, दो और तीन लिख दिया ज्याद करना है 10,000 रुपे मूल दन का 20 परतिशत की दर से एक वर्ष का ब्याज तो 2,0 से 2,0 कितना आगया 2,000 तो 10,000 रुपे का एक वर्ष का ब्याज कितना आगया 2,000 अब दूसरी साल का चीए तो दूसरी साल में 10,000 का ब्याज हो गाई 2,000 इस 2,000 पे और ब्याज लगेगा इस 2,000 पे कितना ब्याज लगेगा 20 परतिशत तो ये लोग, तो दो जिरो से दो जिरो दो जार तो है ये पलस में पलस में कितना जाएगा, बीस को बीस से गुना करोगे, चार्शो तो दो जार और चार्शो कितना, चो बीस सो दो जार तो ब्याज है, दस अजार रुपए मूल दन के और 2000 जो ब्याज आया था, पहली साल का, उस पर और ब्याज इतना आ गया बहुत? 400 रुपै हो गया है, यहां तक तीसरी साल में, 2000 तो ब्याज के हों गया ही, मुरधन वाले फिर इस 2000 रुपै का जो ब्याज है, उसका ब्याज इतना है? 400 रुपै अब इस कुल ब्याज का ब्याज गयाद करना है ना यह भी तो ब्याज यह तो इस कुल ब्याज का ब्याज कैसे गयाद करेंगे 248 इंटू 20 पर 3,0 का ब्याज ठीक है दो 0 से 2,0 कितने आ जाएंगे 2000 प्लस में 24 को 20 से बुना करो चार्षो असी ठीक है जोडो इसको 2400 2400 2400 2880 आगे यां तिन्नों सालों का लगला सबको जोड़ो तो 2400 2880 तो 0 8 8 4 12 और 2 आसे एक 3 2 5 और 2 7 तो कुल ब्याज कितना आगे अपना 2880 रुपै देखो ये जो 2,000 रुपै जो ब्याज आया है ना ये लेगा 6 मीने के बाद ठीक है फिर 6 मीने जैसे ही और होंगे कितना ब्याज लेगा 2400 रुपै फिर 6 मीने और होंगे तो कितना ब्याज लेगा 2880 रूप है आगे क्या बात समझने ऐसे लेता वो ब्याज साल तो डेड़ी हुई ना 6 मीने ये 6 मीने ये और 6 मीने ये लेकिन अपन ने इसको अर्दवार्शिक बना लिया 2 से कुणा करके तो बताओ अर्दवार्शिक रूप से ब्याज जब आपको गणना करने के करे तो क्यों सनहल हो जाएंगे क्या ऐसे ही करना है आगी बात समझने तो आगे त्रेमासिक और मासिक रूप से ग्यात करनापन आगे वाले वीडियो में देखेंगे यहां तक सब को समझ में आगया होगा आज के लिए इतना है धन्यवाद